हम discuss करने जा रहे हैं formula जी हम excel के formula के बारे में discuss करेंगे और हम धीरे धीरे हर एक formula के बारे में सीखेंगे तो पहले हैं ठीक देक सन्ट के अपलाई करते हैं क्या concept है उसके kia क्या और وا tar Balkan है वह हम उनको बतायेंगे हम आप वताइंगे उसके बात फिर उनको हम डैश्पोर्स या रिपोर्ट्स में यूज करना सिखाएंगे तो दो तरीके से हमारी एट्रेरिंग चलेगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो हम पहले क्लास में आपको Mathematical Calculation बताई थी तो वो बताने की जरूरत नहीं है मुझली आपको आता होगा अब इसमें अग्वार जो आता है Question हो आता है हमारे पास हम बात स्टार्ट करेंगे Logical Formulas पहले हम Logical Category की Formula के बारे में देखते हैं उससे पहले हम जानते हैं Mathematical Operator Logical Operator Logical Operator कॉल कंसे होते हैं यह आखिक प्लास स्टार्ट का क्या मतलब है जैसे मांने यह कि मैंने हाँ पे सेल्स की कुछ सेल्स की कुछ फिगर हमने ली हुई है और मुझे कुछ से फिगर greater than 50 है या कोई एक particular condition से उपर है तो generally इसके लिए हम लोग चेक करते हैं कि if it's greater than 50 और फिग देते हैं जी नहीं इस यहाँ पे हम तब लगाएंगे उसके बारे में बात करते हैं इसमें हम डारेक्ट चेक करना है तो हम डारेक्ट चेक कर सकते हैं अगर होगा तो result क्या आएगा? true आएगा नहीं होगा तो result क्या आएगा? false आएगा इसमें आगया? एक नया result चाहिए अपना चाहिए तो उस case में हम यहाँ पे देखे if एक मिन साथ यहाँ पे देखे if अगर true है तो ok otherwise पे निक जो भी result आपको देना है तो आप यहाँ दे सकते हैं तो if का काम क्या होता है? true and false को अलग-अलग result पे बात है ठीक है? जैसे की अगर switch के आप लेगे तो switch का काम क्या है? अगर वो नीचे का तरफ हो तो power supply करेगा उपर का तरफ होगा तो power supply नहीं करेगा same उसी तरह कि अगर true हुआ तो वो के आपका power हो गया अगर false होगा तो true है और यसी true and false पे आपका पूरा का पूरा algorithm है पूरा का पूरा computer का क्या बलते है binary number system है system होता है कि अगर मैं true लिखूँ और यहां पे false लिखूँ तो system के अंदर भी system के अंदर भी आप देखेंगे तो इसकी value यह होती है हमने plus किया result 1 आया अगर हम दो true करेंगे तो result आएगा true और एक true किया हमने पाया 1 इससे सावित होता है कि true equal to 1 and false equal to 0 तो हम time हम time बचाने के लिए आपने दो जगाव पे condition ना लगाना हो उस case में हम इस के साथ directly को कमाइन कर देते है अगर है तो एक का पाथ नहीं है ए इंडिवीजिटल है हमने इसमें इसको इसको कम लिए प्रीजिजी एसव जी और गुंदन जी को डाव इसमें ने शुप ने शुप को आप इसमें को समझें क्या क्या है जैसे कि हम दो साइन होता है हम दो साइन को मर्ज करके तीसरा चौता साइन बना सकते हैं जैसे कि together than equal to less than equal to not equal क्या हो गया कि पुदोंरे जी हमने बोला 50 से बड़ा और 50 से छोटा तो नोट इक़ल टो 50 हो गया न अैре कि बागई programming में देखेंगे ऑग साइन यह अवर यहाँ पर not इक़ल का साइन इस तरह से लिखा जाता है एकसा हैभिए लोजिकल ऑपरेटर समझ में आ गया यस तो चलिए अगली जाम पर देखते हैं